हेलो दोस्तों, welcome to our channel the Flavour Feasts. आज हम लोग एक बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी लेके आए हैं, kathal kofta curry. कटहल यानी jackfruit के सब्जी सबको अच्छा लगता है। आज हम लोग वही कटहल के एक ऐसे रेसिपी बनाएंगे जो अगर आप एक बार ट्राई करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। रेसिपी बहुत ही आसान है, अगर आप आपके गेस्ट के लिए खाना बनाएंगे तो उनको ज़रूर अच्छा लगेगा। तो चलिए वीडियो को देखते हैं एंड तक बिना स्किप करके। तो मैंने यहाँ पे आधा किलो रो jackfruit यानी कि कच्चे कटहल लिया है। कटहल को काटना थोड़ा बहुत टफ होता है, तो आप मार्केट से जब लाएंगे तो कोई कोई जगह में कटहल को डायरेक्ट लोग काट के देते हैं छोटे छोटे पीसेस में। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने ऐसे ही एक साथ मार्केट से ही काट के लेके आ गया, तो बहुत सारे एफर्ट जो है सेव हो जाता है। अभी हम लोग कटहल के कटा हुआ टुकड़े को अच्छे से वॉश करके कुकर में ले लेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे लगभग वन टीस्पून जैसा, और थोड़ा सा पानी, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे ताकि पानी बाद में बॉईल करने के बाद ज़्यादा ड्रेन ना करना पड़े। अभी हम लोग चार सीटी के लिए वेट करेंगे कुकर में। कुकर में सीटी लगते लगते हम सात आठ काजू और दो टीस्पून जैसा खसखस ले लेंगे और पानी में सोख करके रख देंगे। बंगाली में इसको पोस्तो बोला जाता है, इंग्लिश में poppy seeds. मिक्सर ग्राइंडर में डेढ़ इंच साइज जैसा अदरक, आठ से दस लहसुन के कलियाँ, तीन से चार ग्रीन चिली और हम लोग अच्छे से ग्राइंड करके एक पेस्ट बना लेंगे। आप देख सकते हैं तो अपना जो पेस्ट है बिल्कुल तैयार है। और हम लोग ले लेंगे एक medium साइज़ के प्याज। प्याज को प्रॉपरली स्मूथ पेस्ट कर लेंगे ग्राइंड करके। तो अपना प्याज का पेस्ट भी जो तैयार है। तो मसाला जो ऑलमोस्ट हमने सब कुछ तैयार कर लिया। अभी हम लोग देखते हैं आगे के प्रोसेस। तो दोस्तों चार सीटी लगाने के बाद जैसे ही प्रेशर कुकर का प्रेशर ऑटोमेटिकली कम हो जाए तो हम लोग सारे jackfruit को निकाल लेंगे उबला हुआ, और जो एक्स्ट्रा पानी हम लोग ड्रेन कर लेंगे एक छाननी से। jackfruit ठंडा होने के बाद एक मिक्सिंग बाउल में हम लोग ले लेंगे। साथ में जो अदरक, लहसुन और ग्रीन चिली का पेस्ट है उसको वन थर्ड पोर्शन ले लेंगे। वन टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून जीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून जैसा garam masala powder लेंगे, स्वाद अनुसार नमक लगभग वन टीस्पून जैसा, आधा टीस्पून chaat masala थोड़ा सा चटपटा स्वाद ऐड करने के लिए। साथ में तीन टेबलस्पून जैसा बेसन लेंगे और दो टेबलस्पून जैसा लेंगे हम लोग कॉर्नफ्लोर। jackfruit सीड्स के जो बाहर के छिलका होता है थोड़ा सा हार्ड होता है, तो हम लोग मिलाते हुए जब भी मिलता है हम लोग इसको निकाल के फेंक देंगे ताकि अपना जो कोफ्ता है एकदम बहुत ही स्मूथ बने। तो अपना एकदम जो मिक्स से बन के तैयार है, हम लोग अभी कोफ्ता बना लेते हैं। आप देख सकते हैं ऐसे हम लोग कोफ्ता बनाएंगे एक एक करके। दोस्तों कढ़ाई में हम लोग वेजिटेबल ऑयल ले लेते हैं, कोई भी अपना मनपसंद, मस्टर्ड ऑयल यूज़ मत करना, वो थोड़ा अच्छा नहीं रहेगा इस डिश में। उसके बाद सारे कोफ्ते का हम लोग प्रॉपरली फ्राई कर लेंगे, दोनों तरफ से फ्राई करेंगे लगभग चार से पाँच मिनट तक, ताकि एकदम प्रॉपर एक ब्राउन कलर आ जाए। मीडियम फ्लेम में फ्राई करना है, हाई फ्लेम में फ्राई करेंगे तो बाहर के लेयर जल जाएगा, अंदर से कुक नहीं होगा। तब देख सकते हैं एक साइड से फ्राई हो गया चार से पाँच मिनट के लिए। अभी हम लोग फ्लिप कर लेते हैं दूसरे साइड से भी फ्राई करने के लिए।
दोस्तों काजू और खसखस नरम हो गया, अभी हम लोग पेस्ट बना लेते हैं। आप लोग वाटरमेलन के सीड्स भी ऐड कर सकते हैं इसके साथ, उससे भी अच्छा टेस्ट आएगा। बट मैंने अभी बस काजू और खसखस ही यूज़ किया है। पेस्ट बनाते बनाते अपना जो कोफ्ते हैं प्रॉपरली फ्राई होके पूरा तैयार है, तो हम लोग प्लेट पे निकाल लेते हैं अलग से। और देख सकते हैं जो कोफ्ता एकदम बिल्कुल बहुत ही बढ़िया देख रहा है। अभी देखते हैं ग्रेवी की प्रिपरेशन। तो जो बचा हुआ तेल है हम लोग थोड़ा और कम कर लेंगे और लगभग दो टेबलस्पून जैसा तेल रखेंगे कढ़ाई में। उसके बाद एक तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्ची, दो छोटी इलायची, दो लौंग, एक टुकड़ा दालचीनी और 30 से 40 सेकंड के लिए प्रॉपरली भून लेंगे ताकि जो फ्लेवर है तेल में अच्छे से चला जाए। उसके बाद हम लोग प्याज के जो पेस्ट करके रखे थे वो भी ऐड कर लेते हैं और प्याज के पेस्ट को हम लोग 40 टू 45 सेकंड्स के लिए प्रॉपरली भून लेंगे। थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद हम लोग अदरक लहसुन और ग्रीन चिली का जो पेस्ट है वो भी ऐड कर लेते हैं और फिर से 30 टू 40 सेकंड्स के लिए हम लोग भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन का जो रॉ स्मेल है वो चला जाए। अभी बीच में से कटा हुआ तीन से चार ग्रीन चिली ऐड कर लेंगे और फिर से भूनेंगे और उसके बाद हम लोग ऐड कर लेंगे काजू और खसखस के जो पेस्ट है, साथ में लगभग वन कप जैसा पानी ऐड कर लेंगे। वही बोल को धो के पानी ऐड कर लिया, आप देख सकते हैं। अभी हम लोग इसमें वन टीस्पून जैसा शक्कर ऐड कर लेंगे। टेस्ट को थोड़ा बैलेंस करने के लिए थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार प्रॉपरली मिक्स कर लेते हैं और जैसे ही बॉयल आना शुरू हो जाता है ग्रेवी में तभी हम लोग कटहल के जो कोफ्ते हैं फ्राई किया हुआ एक एक करके ऐड कर लेते हैं आराम आराम से। उसके बाद प्रॉपरली हम लोग मिक्स कर लेते हैं कटहल के कोफ्ते को ग्रेवी के साथ ताकि अच्छे से डूब जाए और बॉयल हो जाए। फिर ढक्कन बंद करके लो फ्लेम में सात से आठ मिनट के लिए कुक करते हैं। तो दोस्तों सात आठ मिनट कुक करने के बाद हम लोग देख सकते हैं ग्रेवी देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है, ऑयल भी सेपरेट हो गया। अभी हम लोग फ्लेवर को एनहेंस करने के लिए हाफ टी स्पून जैसा garam masala powder, one teaspoon जैसा कसूरी मेथी को क्रश करके हाथ से ऐड कर देंगे, ऐसे ही बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और अभी आराम आराम से मिक्स कर देंगे ताकि जो कोफ्ते हो टूट ना जाए, हमारे कोफ्ते टूट जाएंगे, सारे जो मेहनत है तो पूरा बेकार हो जाएगा अपना, तो इसमें ध्यान रखना है। प्रॉपरली मिक्स करने के बाद हम लोग वन टेबलस्पून जैसा देसी घी ऐड कर लेंगे, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। और फिर से ढक्कन बंद करके दो मिनट तक कुक करेंगे। तो दोस्तों लो फ्लेम में दो मिनट तक कुक करने के बाद अपना जो डिश है बिल्कुल बन के तैयार है। बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है और डिश देखने में भी बहुत ही बढ़िया हुआ है। इस डिश को आप चावल के साथ खा सकते हैं या तो रोटी या चपाती या नान के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। I hope कि ये डिश आपको ज़रूर अच्छा लगेगा, आप ट्राई करेंगे तो कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो हम लोगों को मोटिवेशन मिलेगा और हम लोग ऐसे ही और अच्छे अच्छे डिशेस आपके लिए लेके आएंगे। Thank you.